अगर आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर रहे हो जैसे कि एसएससी, रेलवे, बैंकिंग, तो सब्सक्राइब कर लीजिए RB revolution by education channel को। यहाँ पे आपको मिलती है एग्जाम से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट INFORMATION, साथ ही साथ मिलती हैं आपको वीडियो लेक्चर्स जो कि आपको हेल्प कर सकते हैं आपकी प्रिपरेशन में। साथ ही साथ आप दबाइए बेल आइकन को, जिससे आप कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट मिस ना करें।
हेलो एवरीवन, मैं शुभम जैन स्वागत करता हूं आपका RB चैनल में। जैसे कि आप लोग जानते हैं SSC CGL and SSC CHSL 2017 पे कोर्ट केस चल रहा है, उसके बारे में थोड़ी सी INFORMATION मेरे को आपको देनी है। अभी बहुत ज़्यादा ये मैसेज सर्कुलेट किया जा रहा है कि 29 को हियरिंग नहीं होगी, लेकिन ये बिल्कुल सच नहीं है। आपकी कल हियरिंग होनी है। अगर आप सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पर भी जाके देखोगे तो आप यहाँ पे देखोगे हियरिंग होनी है कल, आपका केस लिस्टेड है 29 को। पहले क्या होना था, एक्चुअली जस्टिस बॉबडे आपकी हियरिंग में होने वाले थे, लेकिन अब जस्टिस बॉबडे एब्सेंट रहने वाले हैं कल, तो आपकी हियरिंग में दूसरे जजेस होने वाले हैं। आपकी हियरिंग में एल नागेश्वर राव होंगे और साथ ही साथ दूसरे जस्टिस होंगे हमारे संजय किशन कौल। ये दोनों जज की बेंच बैठने वाली है और ये कल आपकी हियरिंग देखने वाले हैं। तो मतलब आपकी कल हियरिंग होगी, ऐसा कहीं नहीं कहा गया है कि कल आपकी हियरिंग नहीं होगी। आपने देखा होगा फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे या फिर हम बात करें यूट्यूब पे एक मैसेज सर्कुलेट किया जा रहा है कि कल हियरिंग नहीं होगी, कल एनडीओच मिलेगा, इस तरह की चीजें फैलाई जा रही हैं। एक्चुअली हुआ क्या था, सुप्रीम कोर्ट से एक नोटिस आया था।
अगर आप इस नोटिस को बड़े ध्यान से पढ़ते हो तो आपको पता चलेगा यहाँ पे आपके कोर्ट केस के बारे में कोई भी INFORMATION नहीं दी गई है। इसमें बस इतना बताया गया है कि जस्टिस बोबडे एब्सेंट रहेंगे और एक जो बेंच बैठने वाली थी इसमें बहुत सारे जजेस थे वो नहीं होगी, लेकिन आपके केस के बारे में यहाँ पे कुछ भी नहीं दिया गया है। और आप सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पर जाके देखोगे तो आपको केस के बारे में INFORMATION मिलेगी कि आपका केस लिस्टेड है और आपका केस होने वाला है। तो इसका मतलब यह है कि कल आपकी हियरिंग होगी।
हो सकता है कि कल कोई आपको वर्डिक्ट ना दिया जाए क्योंकि जस्टिस बोबडे स्टार्टिंग से केस से जुड़े हुए हैं, वो एब्सेंट रहने वाले हैं। लेकिन ऐसा भी कुछ नहीं है कि जो बाकी के दोनों जजेस हैं वो उस पर वर्डिक्ट नहीं दे सकते। हर एक जस्टिस को पावर होती है वर्डिक्ट देने की, कोई भी कॉन्स्टिट्यूशन बेंच हो वो अपना वर्डिक्ट सुना सकती है। क्लियर? आगे बढ़ते हैं, कोर्स के बारे में थोड़ा सा अपडेट देना चाहूंगा। हमारा क्वांट के जो लेसन्स चल रहे हैं उसमें नंबर सिस्टम कंप्लीट हो गया है, एलसीएम एंड एचसीएफ कंप्लीट हो गया, सीक्वेंस एंड सीरीज कंप्लीट हो गया है जिसमें हमने एपी, जीपी एंड एचपी भी साथ साथ पढ़ लिया था, और सर्ट्स एंड इंडाइसिस का भी कल एक लास्ट सेशन आएगा और कल सर्ट्स एंड इंडाइसिस भी कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद हम ssc cgl 2017 mains के क्वेश्चंस करने वाले हैं, जिन सभी वो क्वेश्चंस उठाने वाले हैं जो कि इन चारों चैप्टर्स से पूछे गए थे। ये चार चैप्टर्स हमने कर लिया, अब इसके 2017 के हम मेंस के क्वेश्चन करेंगे। उसके बाद वोकैबुलरी की अगर हम बात करें, वोकैबुलरी में word power made easy book के हमारे सेशंस आ रहे हैं, जिसमें word power made easy book के 10 सेशंस हम ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं। 10 सेशंस में अगर 100 वर्ड है तो हमने 200 वर्ड डिस्कस किए हैं। तो जो आपके word power made easy book में वर्ड्स होते हैं वो तो हम डिस्कस करते हैं, साथ ही साथ हम सिमिलर वर्ड्स भी डिस्कस कर लेते हैं और एक्स्ट्रा वर्ड्स भी डिस्कस कर लेते हैं जिसमें सेम रूट वर्ड हो। ठीक है, तो हमारे total 10 session word power made easy book के हम कंप्लीट कर चुके हैं, जिन्हें हमने 3 पार्ट में डिवाइड किया था। तो वो वीडियो जा चुकी हैं, अगर आप वहां से अपनी वोकैबुलरी इनहेंस करना चाहते हो तो आप वो वीडियो देख सकते हो। साथ ही साथ क्वांट के लेसन तो चल ही रहे हैं। तो दोस्तों फिलहाल मैं आपसे यही अलविदा लेता हूँ। आपका दिन शुभ हो, पढ़ाई करते रहो, मेहनत करते रहो। Bye bye.